अब इस वीडियो में आप पढ़ोगे जो आपने word problems पढ़े हैं जो addition पढ़े हैं उनसे related multiple choice question सो start करते हैं टिक राइट देन correct option इसमें जो भी option correct है उसी पर आपको क्या करना है टिक करना है तो इसका question number है one 8,550 प्लस इक्वल 8,550 अब देखो आपको question दिया हुआ है कि जो आपका 8,550 है उसमें आपको क्या प्लस करोगे कि 8,550 ही उसका answer आपके पास आई तो देखो A option है क्या आप उसमें one प्लस करोगे B option है क्या आप उसमें zero प्लस करोगे और C option है आपके पास क्या आप उसमें 8,550 प्लस करोगे ये तीन option है आपके पास तो देखो अगर हम इसमें one प्लस करते हैं ठीक है तो 1 प्लस करते ही कित्ते हो जाएंगे 8551 हो जाएंगे क्योंकि यह जो 1 है वो भी इसमें प्लस हो जाएगा बट हमें क्या चाहिए 85550 ठीक है अगर हम 85550 में 85550 एड करते हैं तो भी क्या होगा तो भी इसमें जो आपके आंसर होगा जो सम होगा वो ही चेंज होगा अब देखो हम क्या कर सकते हैं इसमें 0 प्लस कर सकते हैं क्योंकि अगर हम इसमें 0 प्लस करेंगे ठीक है अगर हम इसमें 0 प्लस करेंगे तो जो यह वैल्यू है वो क्या होगी वो as it is ही आ जाएगी तो नंबर सेकेंड नंबर सेकेंड है 54,300 28 प्लस अब आपको इसमें क्या प्लस करना है कि आपका आंसर आजाए 77,000 आंसर आजाए आपका तो आपके पास इसमें ओप्शन दिये है ओप्शन ए है 22,761 फिर देखू B ओप्शन है 22,000 22,762 अब आपको देखना है कि क्या प्लस करोगे तो आंसर आ जाएगा तो आंसर क्या आएना चाहिए 77,000 आना चाहिए तो देखू अगर हम क्या आंसर हमें मिले तो हमारा आंसर तो पहले ही आ चुका है 77,000 बस फाइंड आउट क्या करने है second number find out करने है तो देखो अगर हम 8 में 1 प्लस करते हैं तो क्या आता है 9 तो आ क्या रहा है आपे 0 ये भी नहीं होगा अब देखो 8 में आपको क्या प्लस करना है 2 तो कित्ता होगा 8, 9, 10 हो जाएगा 0 तो आ रहा है पिर आगे की value देखते है फिर 2 में क्या करोगे प्लस 1 तो 3 3 में 6 तो 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 आ रहा है यहां भी 0 नहीं आ रहा है ठीक है फिर देखो 8 में 2 प्लस करोगे तो 10 हो जाएगे तो 0 आ जाएगा वो 1 कैरी में चला जाएगा तो यहां हो जाएगा 3 3 में 7 प्लस करोगे तो हो जाएगा 10 10 में तो यहां भी 0 आ जाएगा ठीक है फिर एक कैरी चली जाएगी तो 3 में 1 प्लस करोगे तो 4 हो जाएगे 4 में 6 प्लस करोगे तो 10 हो जाएगे तो यहां 0 आ जाएगा एक केरी में चला जाएगा 4, एक केरी प्लस हो जाएगी तो 5, 5 to 7 और 5 to 7 तो 77,000 आ जाएंगे न तो आपका जो C option है वो correct है फिर देखो question number third question number third है 37,885 plus 0 is is equal is equal to देखो इसमें लिखाव है कि 37,885 में अगर आप 0 प्लस करते हो तो क्या value आएगी आपके पास है option A आपके पास है option A में 0 आएगा B option है 1 क्या 1 आएगा C option है आपके पास 37,885 आएगा तो आपको पता है कि अगर हम 0 प्लस करेंगे तो वो as it is value आजाएगी अगर हम 37,885 में 0 प्लस करते हैं तो as it is वोई value आजाएगी तो वोई value आजाएगी तो आप यहां पे लिख सकते हो 37,885 ठीक है अब देखो क्योशय नमबर 4 क्योशय नमबर 4 क्या है क्योशय नमबर 4 है 1280 प्लस 400 प्लस 35 is equal to अगर यह जो तीन डिजिट है अगर आप इनको प्लस करते हो तो क्या आंसर आएगा यह आपको करना है तो देखो A ओप्शन है आपके पास 1750 15 ठीक है B ओप्शन है आपके पास 925 और C ओप्शन है आपके पास 1675 अब तो हम अगर इनको फ्लस करते है तब ही हमें पता रहेगा हम प्लस करते है 1280 फिर 400 फिर 35 ठीक है क्या करना है प्लस करना है तो 00 कोई वैल्यू नहीं है तो यहां आज़िटीज क्या जाएंगे 5 8 8 में 3 प्लस करना है तो 8 9 10 11 तो यहां पे आजएगा 1 फिर यह कहरी में चला जाएगा तो 2 में 1 प्लस करोगे तो 3 3 में 4 तो 3 4 5 6 7 यहां पे क्या लिख दोगे 7 और यह 1 एज़िटी जाएगा तो 1715 तो आप यह जो है उस पर टिक कर दोगे यह हो गया आपका कम्प्लीट फिर देखो क्योशन नमबर 5 क्योशन नमबर है 5 क्योशन नमबर 5 में है Each of 3 नमबर Each of 3 नमबर Each of 3 नमबर To be To be Added To be Added In Non-As अगर Each of 3 नमबर To be Added जो 3 नमबर है हाँ जो 3 नमबर है अगर हम उनको Plus करते हैं Added मतलब नमबर हैं अगर ब्लस एज़ स्पर्ट हैं मतलब Add करते हैं अगर हम तर नमबर नमबर हैं अगर हमसी रहू से में हैं आगर हमसी नमबर हैं आप क्या लिखोगे ठीक है, फिर देखो, क्योशन नंबर 6, क्योशन नंबर 6 है, 6,800 प्लस 3,000, 3,200 is, is equal to, 6,800 और 3,200, equal कितने होंगे, यह पुछ है आपसे, तो आपके पास option है, A, 9,000 होंगे, option है B, या फिर 11,000 होंगे, option है C, या फिर 10,000 होंगे, ठीक है, यह आपको बताना है, तो हम add कर लेते हैं, 0, 0, यह हो गया, 0, 0, फिर देखो, 8, 8 में 2 प्लस करोगे, तो कितना हो गया, 10, तो यह आ गया, 0, 1 चला गया, 6 मे, 6 में 1 प्लस करोगे, तो हो जाएगा, 7, 7 में 3 प्लस करोगे, तो 7, 8, 9, 10, यह हो गया, 10, क्या हो जाएगा 10,000 ठीक है फिर देखो question number 7 question number 7 है plus 0 equal 14,793 देखो आपको एक value एक नमबर तो दे दिया second नमबर तो दे दिया 0 first number find out करना है answer क्या आना चाहिए 14,793 अब देखो option है आपके पास इसमें क्या plus करोगे कि 14,793 आजाए फिर देखो B option है 14,793 प्लस कर सकते हो C option है आपके पास 14,794 या फिर आप 14,794 प्लस कर सकते हो तो हमें value चाहिए 14,793 तो 93 चाहिए तो हम 94 कैसे प्लस कर सकते हैं 23 प्लस कर सकते हैं तो आप टिक करोगे 9B option पर यहां लिखोगे 14,793 I hope आपको part 13 है जो पढ़ाया है वो समझ में आ गया होगा अगर इससे related आपको कोई भी problem है तो DAV school के whatsapp number पर message कर सकते हो तेंक यू